नमस्कार मैं हुवदान तराठोर आप देख रहे हैं निउस बाइस को दीपावली का तेवहर आने वाला है सारे कुमार अपने कामों में जुट चुके हैं तैयारियों में जुट चुके हैं दीपावली का बाजार बस खुलने ही वाला है जैसा कि हम आपको दिखा सकते हैं कि यहां के कुमार खिलोनों को रंग रहे हैं बाजार में उतारने के लिए तैयार कर रहे हैं दीपक और खिलोने भी रंगे जा रहे हैं जैसा कि हमने आपको पहले दिखाया था कि कुमार मशीनों की मदद से खिलोने और दीपक बना रहे थे लेकिन आज भी राजधानी राची में कई ऐसे जगह है आज हम स्थित कुछ कुमारों से मिलने वाले हैं जहां ये लोग ट्रेडिशनल तरीके से दीपक और खिलोने बना रहे हैं जो कि राची के बाजार में कुछ दिनों के बाद उतरने वाले हैं आईए हम बात करेंगे यहां के कुमारों से किस तरह से वो ट्रेडिशनल तरीके से खिलोनों और दीपकों का निर्मान करते हैं और किस तरह से उसको रंग कर बजार मुतारने के लिए तयार करते हैं आई ये हम बात करेंगे आप पड़ाई करती है पड़ाई के साथ ये दीपक को और खिलोंड़ बनाने का का पाता है ये काम मूख इरुप से मेरे माता पिता करते हैं अब इदिपावली का टाइम चल रहा है तो लोगों की जरूरत है घर के क्योंकि काम जादा है तो इसलिए हम हाथ बटा रहे हैं आज किल देख सकते हैं कुमार मशीन का प्रेयोग करते हैं लेकिन आज भी आप कर ट्रेडिशनल तरीके से ही बना रही हैं तो क्या कुछ महत्व आपके अंदर बचे हैं और क्या कुछ महत्व आप दुनिया को बताना चाहते हैं कि वो महत्तु जंदा रहने चाहिए आपने कहावत सुनी होगी, नया नौ दिन तो तुराना सौ दिन, ये शायद कहावत अभी के समय में हर कोई ना जान सके, लेकिन जो लोग इस बात का महत्व जानते हैं, वो इस ट्रडिशनल काम को भी समाझते हैं। आपने देश में स्रिफ गरीबी ही आई। लोकल को जादा से जादा प्रमोट किया जाए, और इनके द्वारा बनाये गए दिये, देश में बनाये गए दिये का प्रयोग करें ना कि चाइनीज का, बस ये दिपावली के टाइम पर ही ये काम हो पाती है, ऐसे तो मैं पढ़ा ही करते रहता हूं। आज भी लोग आपके जो कुमार हैं वो मशीन से बनाते हैं लेकिन आज भी आप प्रेजिशन करीके से बना रहे हैं। जुँकि कि अन्दर महतल है आज भी massively, वह हम लोग स्वरू से ही हात से ही बनाते आएं। तो भी लोग की ये अच्छा लगता है अब वह मसीन अब Сे अपना सूविधा नहीं कि जो हम मसीन से बना पायां यहां पर लोग सोचते हैं कि ये काम में कोई मेहनती नहीं है, कोई इतना पैसा देना ही नहीं चाहते हैं। लगभा कितने वर्षों से आप ये काम कर रहे हैं। लगभा बहुत दिन से कर रहे हैं। और किस तरह से यह क्या प्रक्रिया है इस दीपक और खिलावनों को बनाने का देखो हमारे जो राम जी थे ना जब बनवास काट गया थे उस वक्त से कुमार लोकाई दीपक खिलावना का इसलिए हम लोग बनाते हैं बजार में चागाते हैं आजकल बहुत से मशीन्स आ गया हैं लेकिन अभी भी हम देख सकते हैं कि आप ट्रीशनल तरीके से जो पुराने तरीके हैं चाग पर बनाने वाला वहीं उसी का इस्तमाल कर रहे हैं क्या कारण है कि यूज करने का इसमें हम लोग अपना जो मन किया तो कर लिए नहीं मन किया और जो पलस हम लोग जो यहां पर बिजली का साधन नहीं है इसलिए हम लोग अपना हाथे वाला चाग पर यूज करते हैं और एक दिन में कितने दिये कितने बना लेते हैं अपना बनाने के उपर में बिटा जोदी शरीर स्वास्त रहा तो पांसो छेसो बन जाता है पानी कि यही कि इस बार का बाजार अच्छा हो और गुहार यही कि लोकल फॉर लोकल और और भी प्रमोट हो इनकी भी दिपावली अच्छे से मन सके देशवासियों से यही उम्मीद है कि वोकल लोकल दियों को खरीदें और इनकी भी दिपावली अच्छी मनाए कैमरा सहयोगी के साथ मैं मैं वैवदांत राठोर वाइसकोप रांची